नमस्कार साथियों, बहुत ही महत्वपूर्ण सीरीज स्टार्ट करने जा रहे हैं। इसमें अपन 500 क्वेश्चंस करने वाले हैं। अगर किसी भी विद्यार्थी के एम्प्लॉयबिलिटी स्किल्स में अगर बैक हैं, किसी भी ट्रेड से हो, तमाम सभी ट्रेड के स्टूडेंट इस क्लास को देख सकते हैं। अगर वह फ़र्स्ट ईयर में है तो उसके लिए यह अति महत्वपूर्ण क्लास है। इसमें जो अपन 500 क्वेश्चंस करेंगे वो सारे के सारे क्वेश्चंस एग्जाम में पूछे गए क्वेश्चंस रहेंगे, यानी कि वो क्वेश्चंस करने वाले हैं जो ऑलरेडी एग्जाम में पूछे जा चुके हैं। तो जो क्वेश्चंस एग्जाम में पूछे जा चुके होते हैं वह क्वेश्चंस अति महत्वपूर्ण होते हैं और उनको वापस से पूछे जाने की संभावनाएं काफ़ी सारी रहती हैं। इसलिए आप हर एक क्वेश्चंस को अच्छी तरीके से देखना, हर एक क्वेश्चन को अच्छी तरीके से याद करना और एग्ज़ाम के लिए अच्छी तैयारी के साथ आपको एग्ज़ाम देना है। इसलिए लगातार क्लास पर बने रहिएगा। चैनल को अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर लेना, ताकि आने वाले वीडियोस के जो लिंक रहेंगे वो आप तक सबसे पहले पहुंच पाएंगे। यह क्लास पहली क्लास है, ठीक है। तो शुरुआत करते हैं अपन क्वेश्चनों से, जो कि अति महत्वपूर्ण क्वेश्चन क्वेश्चन आपके सामने है, जो कि है निम्नलिखित में से कौन एक ऑनलाइन भुगतान आवेदन नहीं है। यहाँ पर नहीं है पूछा है। ऑनलाइन भुगतान यानी कि जो ऑनलाइन अपन पेमेंट्स करते हैं तो इनमें से कौन सा है, कौन सा नहीं है, मतलब कि पूछा है। तो देखिए आप सब जानते हैं इंस्टाग्राम जो होता है इस पर अपन कोई भी ऑनलाइन पेमेंट नहीं करते हैं। इंस्टा इंस्टाग्राम जो है यह एक मल्टीमीडिया है, ठीक है। तो यहाँ पर अपन चैट वेट कर सकते हैं, वीडियोस शेयर कर सकते हैं, फ़ोटोज़ अपलोड कर सकते हैं, लेकिन यहाँ पर अपन पेमेंट का आदान प्रदान नहीं करते। तो यहाँ पर पूछा है कि नहीं है ऑनलाइन भुगतान आवेदन करने का नहीं है, तो इंस्टाग्राम नहीं है, तो यहाँ पर ए ऑप्शन ही कम्प्लीटली सही आंसर हो जाएगा। अब देखिए बात करते हैं कि कौन कौन है, तो बैंकिंग अनुप्रयोग है, गूगल पे है, सभी करते हैं इससे, भीम यूपीआई भी ऑनलाइन पेमेंट एप्लीकेशन है, तो ये सभी तो हैं, ठीक है। अगले क्वेश्चन पर आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन दो नंबर जो कि आपके सामने, मौखिक संचार ओरल कम्युनिकेशंस का कौन सा लाभ नहीं है, यहाँ पर भी नहीं है पूछा है। तो देखिए यहाँ पर जो आपका करेक्ट आंसर होगा वह होगा इट इज फॉर रिकॉर्ड. तो यहाँ पर आपका सी ऑप्शन कंप्लीटली सही आंसर होगा, ध्यान रखना। ओवरऑल कम्युनिकेशंस का कौन सा लाभ नहीं है, तो वह होता है इट इज़ फॉर रिकॉर्ड नहीं होता है, क्योंकि इट इज़ क्विक है, फीडबैक इज इमीडिएट है और यहाँ पर इट इज़ डायरेक्ट भी है। कौन सा नहीं है पूछा है, तो यहाँ पर सी ऑप्शन में जो दिया है इट इज़ फॉर रिकॉर्ड, यह नहीं है।
ठीक है ना। सिंपल से क्वेश्चंस आते हैं, आराम से पढ़ोगे तो आपको अच्छी तरीके से याद हो जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कट कमांड के लिए एक शॉर्टकट कुंजी क्या है? देखिए कंप्यूटर में अपन कट करते हैं एक फाइल को एक स्थान से दूसरे स्थान पर जब अपन उसको मूव करते हैं तो उसको कहते हैं कट। कट करने के लिए जो अपना शॉर्टकट है वह है कट से याद रखो इस तरीके से कट, यानी कि एक्स, तो कंट्रोल प्लस एक्स इसके द्वारा अपन क्या करते हैं, कट करते हैं। और उसी को अगर पेस्ट करना है तो अपन वी से उसको पेस्ट करते हैं, ध्यान रखना। अगर कॉपी करना है तो अपन सी से करते हैं, और अगर सभी फाइलों को अपन चिन्हित करते हैं यानी कि सेलेक्ट करते हैं एक साथ तो उसको कहते हैं कंट्रोल प्लस ए, ठीक है। तो यहाँ पर पूछा है कट के लिए, तो कट के लिए कौन सा होगा, कंट्रोल प्लस एक्स होगा, ये आप ध्यान रखना, चारों का मैंने बता दिया। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, एक वायरलेस तकनीक जो लैपटॉप को इंटरनेट से जोड़ती हैं कहलाती हैं। तो देखिए वायरलेस यानी कि बिना तारों के अपन जो लैपटॉप में इंटरनेट चलाते हैं वो किसके थ्रू चलाते हैं, तो वाईफाई के थ्रू चलाते हैं, क्योंकि वाईफाई अपन कनेक्ट करते हैं, ब्लूटूथ से कोई इंटरनेट नहीं चलता है, ध्यान रखना। स्रोत नेटवर्क भी नहीं है। और डेस्कटॉप तो क्या होता है, स्क्रीन होता है, ठीक है, मॉनिटर पर जो स्क्रीन अपन को दिखती है वही क्या है, डेस्कटॉप है। नेक्स्ट क्वेश्चन है जो कि है इंटरव्यू इटिकेट में डोज क्या है। तो यहाँ पर पूछा है डोज क्या है, तो डोज जो होता है वह होता है क्लेम अप्रोच या काल्म अप्रोच होता है। बी ऑप्शन यहाँ पर कंप्लीटली आपका सही आंसर। क्वेश्चन नंबर छः जो कि आपके सामने है, पोमोडोरो तकनीक एक ऐसी प्रणाली है जो लोगों को उनके पास मौजूद समय के साथ काम करने के लिए प्रोत्साहित करती हैं। तो पोमोडोरो तकनीक किसके लिए प्रयोग की जाती है? तो ये पोमोडोरो तकनीक जो है ना, यह समय का प्रबंधन और एक कार्य पर अधिक समय तक ध्यान केंद्रित करने वालों के लिए प्रयोग की जाती है। ये आप ध्यान रखना, डी ऑप्शन यहाँ पर कंप्लीटली सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन जो कि आपके सामने है सात नंबर, रिक्त में सही शब्द भरे, यानी कि यहाँ पर रिक्त स्थान पर सही शब्द भरना है। दे डैश गुड फ्रेंड, तो देखिए अपन कहते हैं ना दे आर गुड फ्रेंड, तो यहाँ पर सी ऑप्शन कंप्लीटली सही आंसर होगा। दे के साथ इसका प्रयोग नहीं करते, आई के साथ एम का प्रयोग करते हैं, तो यहाँ पर दे है तो ये होगा ही नहीं। और वाज का प्रयोग करते हैं अपन पास्ट टेंस के लिए, तो यहाँ पर गुड फ्रेंड के बारे में बोल रहे हैं तो ऐसा थोड़ी ना है कि, कि मेरा गुड फ्रेंड था, ऐसा नहीं हो रहा है यहाँ पर, दे गुड फ्रेंड, ठीक है, यह मेरे अच्छे मित्र हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्मार्ट लक्ष्य में एम का क्या अर्थ है। यहाँ पर एम का अर्थ पूछा है, एम का जो अर्थ है वह है मेजरेबल यहाँ पर कंप्लीटली आपका सही आंसर होगा। मेजरेबल आपका कंप्लीटली सही आंसर होगा। यहाँ पर डी ऑप्शन आपका कंप्लीटली सही आंसर है, ध्यान रखना, ठीक है, कंफ्यूजन नहीं होना है, याद रखना, मेजरेबल कंप्लीटली सही आंसर। अगला क्वेश्चन है, आपकी पहचान को गठित करने में निम्नलिखित में से कौन सा नहीं है? आपकी पहचान को गठित करने में निम्नलिखित में से कौन सा नहीं है? तो इनमें से कौन सा नहीं है? तो वह है एक परीक्षा में प्राप्त अंक। एक परीक्षा में प्राप्त अंक आपके पहचान नहीं करा सकते, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन जो कि है, उनके पर्यावरण के संबंध में जीवित चीज़ों के अध्ययन को कहा जाता है, तो उसको कहते हैं इकोलॉजी या कहे तो परिस्थितिकी। क्या कहते हैं? परिस्थितिकी। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने, किसी बीमार या घायल व्यक्ति को चिकित्सा सहायता उपलब्ध होने तक दी जाने वाली सहायता को रिक्त स्थान के रूप में जाना जाता है, तो उसको कहते हैं प्राथमिक चिकित्सा, ठीक है। यानी कि कहने का मतलब है यह है कि अपन हॉस्पिटल में नहीं ले जाते हैं या डॉक्टर के पास नहीं ले जाते हैं या मेडिकल पर नहीं ले जाते, उससे पहले जो अपन घर पर उपचार करते हैं उसको प्राथमिक चिकित्सा कहते हैं, और वही इसमें पूछा गया है, ठीक है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन है ग्रुप डिस्कशन। मैं आपको फिर से एक बात बोल दूं, एग्जाम में क्वेश्चनों को ढंग से पढ़ लेना, ढंग से पढ़ लोगे तो ऑटोमेटिकली आंसर आपको याद आ जाएगा और आप खुद उसका आंसर दे पाओगे। अगर क्वेश्चन को ढंग से नहीं पढ़ोगे तो आप गलत करके आ जाओगे, ये ध्यान रखना। ग्रुप डिस्कशन में दिए गए अभिव्यक्ति का सही संदर्भ चुने, यानी कि excuse me I would, excuse me I would, तो यहाँ पर क्या आएगा? तो यहाँ पर आएगा, देखिए यहाँ पर बी ऑप्शन में जो दिया है ना, इंटरप्टिंग, इंटरप्टिंग आएगा यहाँ पर, ध्यान रखना। मैं जानता हूँ कि आपके इंग्लिश में थोड़ा बहुत दिक्कत आ सकता है, तो आप इनको छोड़ भी सकते हैं, लेकिन करके तो ज़रूर आना, कुछ भी करके आ जाओ। काफ़ी सारे दूसरे क्वेश्चन हैं उनको आप फोकस करो, क्योंकि काफ़ी सारे बच्चों के इंग्लिश समझ में नहीं आती है, ठीक है। तो इन पर आप ज़्यादा ध्यान मत देना, बाकी दूसरों पर ज़रूर ध्यान देना, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन जो कि है, दिए गए प्रश्न के सही उत्तर चुनिए। हाउ हैव यू बीन, तो यहाँ पर क्या आंसर आएगा? वेरी वेल एंड यू, या रट लो इनको, ठीक है। ध्यान रखना, ऐसा क्वेश्चन अगर आ जाए वापस से तो वेरी वेल एंड यू करके आ जाना, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है जो कि है एस एम एस का विस्तार क्या है। ये तो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद करना। एस एम एस आप करते हो तो एस एम एस का फुल फॉर्म यहाँ पर पूछा गया है। एस एम एस का फुल फॉर्म होता है simple message service, simple message service, नहीं नहीं नहीं, इसका आंसर क्या है करेक्ट, वह है शॉर्ट मैसेज सर्विस। क्या है? Short message service, D option यहाँ पर कंप्लीटली सही आंसर होगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, ग्राहक के सुझावों समस्याओं को जानने के बाद क्या कार्रवाई की जानी चाहिए? तो वहाँ पर पूछे, वर्गीकृत करें, अधिनियम और अनुवर्तियाँ अनुवर्ती कार्रवाई। यहाँ पर सी ऑप्शन कंप्लीटली सही आंसर रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इंटरनेट पर की गई एक अवैध गतिविधि को कहा जाता है, तो उसको क्या कहा जाता है? इसको साइबर क्राइम कहा जाता है, है ना। अवैध यानी कि गैर कानूनी जो गतिविधियां करते हैं उसको साइबर क्राइम कहा जाता है। यहाँ पर बी ऑप्शन कंप्लीटली सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, कौन एक स्टोरेज डिवाइस नहीं है, यानी कि कौन एक ऐसी है जो कि स्टोरेज डिवाइस नहीं है, तो वह प्रिंटर। प्रिंटर पे अपन क्या करते हैं, प्रिंट निकालते हैं। क्या ये स्टोरेज है क्या? क्या ये मेमोरी की तरह काम करता है क्या? तो नहीं करता। यह एक प्रिंट निकालने, हार्ड कॉपी देने का काम करता है, प्रिंट करने का काम करता है। मेमोरी कार्ड है, वीडियो टेप है, यूएसबी फ्लैश ड्राइव है, ये ध्यान रखना। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन जो कि आपके सामने है, शोर, गर्मी या ठंडी वाली शारीरिक असहजता के अंतर्गत आती हैं, तो ये पर्यावरण बाधा के अंतर्गत आती हैं। यहाँ पर भी बी ऑप्शन कंप्लीटली सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन से, आप एटीएम से पाँच सौ रुपये निकालते हैं, एटीएम मशीन पाँच हजार देती है, निम्नलिखित में से कौन सा नैतिक रूप से सही होगा? तो आप क्या करेंगे? समझो आपने पाँच सौ रुपये निकलवाए और वहाँ एटीएम मशीन ने पाँच हज़ार आपको दे दिए, आपके अकाउंट से भी पाँच सौ कटे और आपको मिल गए पाँच हज़ार, तो आप क्या करोगे? क्या लेके भग जाओगे क्या? तो देखो क्या करना है, रुपए ले लेना, बिल्कुल भी मत करना, ये ध्यान रखना, वरना दूसरे दिन ही आपके घर पे पुलिस आ जाएगी। एटीएम के पास पैसे गिरा देना तो वहीं नहीं छोड़ना है उनको, उन पैसों को वहीं नहीं छोड़ना, दूसरे ले जाएगा। ठीक है, शिकायत दर्ज करना तो बिल्कुल आपको शिकायत दर्ज करनी है कि ऐसी ऐसी प्रॉब्लम हो गई, मैंने पाँच सौ रुपये निकलवाए लेकिन यहाँ पर पाँच हज़ार निकल गए। गरीबों को पैसे दे देना यह सही कार्य नहीं होगा, गरीबों को दे दोगे लेकिन फंस जाओगे आप। ठीक है, तो यहाँ पर आपको सी ऑप्शन को चूज करना है, ये ध्यान रखना। नेक्स्ट क्वेश्चन जो कि है, आधुनिक संचार का नवीनतम और प्रभावी साधन कौन सा है? तो आधुनिक टाइम पर संचार के लिए नवीनतम और प्रभावी साधन कौन सा है? तो टीवी के माध्यम से नहीं है, ये संचार नहीं करता, ये आपको सूचनाएं देता है, खबरें देता है, लेकिन संचार का सही माध्यम नहीं है। फैक्स भी नहीं है और डाक मेल भी नहीं है। इलेक्ट्रॉनिक मेल है जो कि आप ईमेल्स भेजते हैं, वही यहाँ पर इलेक्ट्रॉनिक मेल जो कि आधुनिक संचार का नवीनतम और प्रभावी साधन है, है ना। आपका रिजल्ट जो आता है वो ईमेल के थ्रू आता है, कोई भी अपडेट आती है वह ईमेल के थ्रू आती है। आर ओ एम का विस्तार क्या है? बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन है, उम्मीद है आप सभी को पता होगा। यहाँ पर एक तो पूछा जाता है रैम के बारे में और एक पूछा जाता है रोम के बारे में।
रोम के बारे में तो क्वेश्चन में पूछे गया है, तो यहाँ पर क्या आएगा, रीड ओनली मेमोरी आएगा। तो यहाँ पर बी ऑप्शन कंप्लीटली सही आंसर होगा, ठीक है, रीड ओनली मेमोरी। और अगर आपसे पूछ ले रैम के बारे में तो रैंडम एक्सेस मेमोरी होता है, ये ध्यान रखना। रैम का क्या होता है, रैंडम एक्सेस मेमोरी होता है। अगला क्वेश्चन जो कि आपके सामने है, कौन सा बाजार वास्तविक मजदूरी और रोजगार निर्धारित करता है? कौन सा बाजार वास्तविक मजदूरी और रोजगार निर्धारित करता है? तो वह होता है श्रम बाजार, यानी कि लेबर मार्केट इसको कहा जाता है। सी ऑप्शन कंप्लीटली सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, निम्न स्तर की भाषा को भी कहा जाता है। तो निम्न स्तर की भाषा को मशीनी भाषा कहा जाता है। क्या कहा जाता है? निम्न स्तर की भाषा मशीनी भाषा। नेक्स्ट क्वेश्चन जो कि आपके सामने है, कंप्यूटर उपयोगकर्ताओं, सॉरी कंप्यूटर उपभोगकर्ता उपयोगकर्ता, अच्छा कंप्यूटर उपयोगकर्ताओं को वेब पेज खोजने और एक्सेस करने में सक्षम करने के लिए उपयोग किए जाने वाले किए जाने वाला एक सॉफ्टवेयर एप्लीकेशन कहलाता है। तो यह वेब ब्राउज़र कहलाता है। यहाँ पर आपका ए ऑप्शन कंप्लीटली सही आंसर होगा। वेब ब्राउज़र क्या होता है? जैसे कि ओपेरा, सफारी जो कि एप्पल का है, ठीक है, और यहाँ पर क्रोम, क्रोम ब्राउज़र जो कि आपके मोबाइल में है, तो यह सभी वेब ब्राउज़र होते हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन जो कि आपके सामने है, चर्चा शिष्टाचार का डोंट है। तो देखिए चर्चा शिष्टाचार का डोंट नहीं है, यानी कि नहीं है, डोंट यानी कि नहीं है, तो वह क्या है? अनावश्यक बहस करे, मतलब कि चर्चा शिष्टाचार का नहीं है, वह क्या नहीं है? अनावश्यक बहस करना, अनावश्यक बहस करना शिष्टाचार का सिस्टम नहीं होता है, ठीक है। तो यहाँ पर आपका ए ऑप्शन कंप्लीटली सही आंसर हो जाएगा। तो यहाँ पर अपने 25 क्वेश्चंस आज की कंप्लीट कर लिए हैं। नेक्स्ट क्लास यानी कि कल फिर हाजिर होंगे इसी टाइम पर और 25 क्वेश्चंस फिर से करेंगे। बहुत ही शानदार क्वेश्चन है, very very most important question से लगातार चैनल पर बने रहेगा, डेली आपको क्लास देखने को मिलेगी और उम्मीद है कि आप इन क्लासों से जरूर पास हो जाओगे। इसलिए आप इस क्लास को बिल्कुल भी मत छोड़ना और हर एक क्वेश्चन को अच्छे से पढ़ लेना। एक्स्ट्रा और क्वेश्चंस करना चाहते हो तो डिस्क्रिप्शन में जाना, वहाँ पर जो सीरीज है पूरी कंप्लीटली जो आपके निमी की पीडीएफ की, उसको हमने पूरा कंप्लीट करवा रखा है, वहाँ से आप उसको देख सकते हैं। तो मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, शुक्रिया।